अगर आप किसी को प्रभावित करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कोई आपसे उतना ही प्यार करे जितना की आप करते हैं, या आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि कोई सिर्फ आपकी ही बाते सुने, आपकी ही माने, और अगर आप चाहत हैं कि उस इंसान पर सिर्फ आपका ही राज चले आप जो कहे वो माने आप जो चाहे वो आपको मिले इसका बहुत ही इजी सरल एक उपाय है जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगे यह उपाय इतना असरदार है कि आप घर बैठे इस उपाय को कर सकते हैं तो दोस्तो इस उपाय को करने के लिए आपको जरूरत है इसकी इसे कहते हैं इत्र अगर आपके बास इत्र अवेलेबल नहीं है तो आप परफ्यूम या डियो का भी प्रयोग कर सकते हैं पर आप कोशिश कीजिए कि आपकी पहली चोईस इत्र ही रहे क्योंकि इत्र बहुत ही ज्यादा प्रभावशाली होता है जादू टोने वशीकरण में इत्र हमेशा यूज होता है तो आप इत्र को ही अपना फर्स्ट प्रिफरेंस बनाईए नहीं मिलता है तो आप डियो और परफ्यूम के साथ भी यह उपाय कर सकते हैं आपको ये इत्र लेना है और शुक्रवार के दिन ही आपको ये उपाय करना है आप सबको तो पताई होगा कि शुक्रवाद शुक्रगृह का दिन है और शुक्रग्र हमारे रिष्टो को जोडने का काम करता है कभी अगर किसी की कुंडली में इस सरल उपाय से कि आप अपने शुक्र ग्रह भी मजबूत कर सकते हैं जीमंत। 2 आपको ये उपाई शुक्रवार के दिन करना है एक पी से सफेद कलर का कप्रा या सफेद कलर के वसराप धारन कर सकती है सब सफेद शर्ट पहन सकते हैं सफेद सलवार कुर्टा पहन सकती है सफेद साडी पहन सकते हैं नहीं है तो सफेद चुन्नी भी आप अपने सिर पल ले सकती है उसके बाद आपको उस दिन ट्राइ कीजिए कि आप सिर्फ सफेद खाना ही खाए सफेद चावल खा सकती है दही खा स या जरूरत मन को दान कर दीजिए, इस से आपका ये उपाय और भी पावर्फुल होगा। ये उपाय आपको करना है संध्या के टाइम पर, याने की 6 से 7 बजे की बीच में। और इस उपाय को कैसे करेंगे, ये मैं आपको बताती हूँ। इस उपाय को करने के लिए आपको इस इत्र की बॉटल को आपकी आँखों के करीब रखना है। ताकि जब आप मंत्र पढ़े तो आपकी आँखें इस इत्र को देख सके। आपको तीन शुक्रवार ये मंत्र जाप करना है। तो दोस्तों तीन शुक्रवारों के बाद ये इत्र उन मंत्रों से प्रभावित हो जाएगा और आपको उसके बाद क्या करना है ये भी बताती हूँ आप जिस किसी इंसान को अपने वश में करना चाहते हैं आपको उसके सामने जाने से पहले इस इत्र को अपने उपर लगाना है इस इत्र की कुछ बूंदे अपने सर पर, कान के पीछे, गर्दन तक आपको लगा कर उसके सामने जाना है और दोस्तों, जैसे ही आप उस इंसान के पास जाएंगे इस सित्र को लगाने के बाद, वो इंसान इस सित्र की महग से आपकी पास आकर्शित होता आएगा, धीरे धीरे वो आपकी सारी बाते मानने लगेगा, आपके प्यार में पागल हो जाएगा, आप जो कहेंगे वही करे ये सिद्ध किया हुआ उपाय है आप इसे जरूर कीजिए इस उपाय का फाइदा उठाइए और सच्चे दिल से जिसे आप चाहते हैं उसे अपना बना लीजिए बस इस उपाय को करने के लिए आपकी नियत साफ होनी चाहिए आप किसी गलत इंसान या गलत चीज को पाने की चाहा मत रखिए सच्चाई से इमानदारी से जिसे आप चाहते हैं आप उसे इजिली पा सकते हैं यह उपाय बहुती सरल बहुत ही पावर्फुल है तो दोस्तों अगर इस अद्बुत उपाय को करने के लिए आपको किसी भी तरह की समस्या आ रही है या कोई कश्यन है या आपकी कोई जिग्यासा है तो आप बेजज़क हमें इस नंबर पर कॉल कीजिए आपकी यही समस्या नहीं बलकि आपके जीवन में जितनी भी कटनाईया हैं जितनी भी प्रॉब्लम से उन सब का सुलूशन है जी हां समस्या है तो सुलूशन भी है तो दोस्तों आप जिसे त्यार करते हैं वो आपको मिले आपकी जो चाहत है वो आपके पास आए इसी मंगल कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूं जै माता दी